जाहें डिफेंस लवर्स आज की टॉप हैडलाइन्स कुछ इस प्रकार है सुमवार को होगी भारत उचीन की कोर कमांडर सेवल की उननिस्वी मिटिंग स्रीन अगर एर बेस पर मिक-21 को रिप्लेस कर रहे हैं मिक-29 यूपीजी जीरेसी लांच करेगी प्रोजेक्ट 17 ने की तहर अपनी तीसरी फ्रिगेट पूर्विल अदा की नियोमा एर फिल्ड को फुल फ्लेज पॉप्रेशन बेस में कनवर्ट करने का कारी हुआ शुरू और जम्मो कश्मीर में इंडिनेर फोर्स की गरूर स्पेशल फोर्स ने कंड़क करी मल्टिपल ट्रिल्स भारत में G20 समिट और साउथ एफ्रिका में BRICS समिट से पहले भारत और चीन सोमवार को कोर कमांडर्स लेवल की 19th मेटिंग को कंड़क करेंगे जो कि चुसूल मोल्डो बॉर्डर मिटिंग पॉइंट पर आयो जीत की जाएगी और इस मिटिंग के दौरान LAC से चीनी सैनिकों की वापसी के प्रस्तावों को आगे बढ़ाने का प्रियास किया जाएगा हाला कि एप्रिल में जो कोर कमांडर्स लेवल की अठारवी मिटिंग कंड़क हुई थी तो इस मिटिंग से कुछ भी खास आउटकम देखने को नहीं मिला था और अब उम्मीद की जा रही है कि सोमवार को जोई 19 वी कोर कमांडर्स लेवल की मिटिंग होगी तो शायद इसम कंट्राले के प्रवक्तका से प्रश्ण है पूचा गया तो उनके यह ही कहना था difficलि वाली रिपो moyens को देखा एगाए मुटिंक हैं की चीन की आपश्य खाना शब्ट में कहने ANI की तरब सीजारी रिपोर्ट की मुदाविक, पाकिस्तानी और चाइनीज फ्रंट से उभरने वाले खत्रे का सामना करने के लिए, भारत ने अपग्रेड़ेड मिग 29 फाइटर्स यानि कि मिग 29 UPG की स्क्वाडरन को स्री नगर एरबेस पर तैनात कर दिया है। वे इंडिनेर फोर्स के फाइटर पाइलेट स्क्वाडरन लेडर विपुल शर्मा का ये गहना है कि श्री नगर कश्मीर घाटी के सेंटर में स्थित हैं और इसके उचाई मैदाने अलाकों से अधीग है। और सेलिए हाईयर वेट तू थ्रस रेशो और सीमा के निकट होने के कारण कम रिस्पॉंस टाइम वाला यहां पर एरक्राफ रखना रण एतनी रूप से बहतर है और ऐसे एरक्राफ जो कि बहतर एवियोनिक्स और लंबी दूरी की मिसाली उसे भी लेस हो तो ऐसे में जो ये मिक-29 है तो वो इन सभी क्राइटिरिया को पूरा करता है जिसके का यहना कि कॉंफ्लिक्स के समय यह फाइटर एरक्राफ दुश्मिन एरक्राफ की कैपेबिलिटी इसको जैम करने की शम्तावी रखता है और अब इस एरक्राफ में एर टू ग्राउंड आर्ममेंट्स को भी लगाया गया है जो कि पहले नहीं थे UK की सेक्यूर्टी मिनिस्टर टॉम डुकेंड हट ने अपने भारत यात्र के दौरान खालिस्थानी समर्थकों के खिलाफ एक बड़ी घोशना करिये जिसमों उने खालिस्थानी गतिवीदियों को नाकाम करने के लिए 95,000 पॉंड्स तक की इंवेस्मेंट की घोशना करिये उनका ये भी कहना दा कि खालिस्थानी समर्थकों से पैता होने वाले खत्र के बारे में सरकार को जानकारी देने में और भारत और यूके की Joint Extremism Task Force के माध्यम से दोनो देशों के Joint Work को कॉंप्लीमेंट करने में इस फंड को खर्च किया जाएगा उनका ये भी कहना दा कि भारत और बृतिन के पास मिलकर दुनिया को एक सुरक्षिद और अधिक सम्रध्य स्थान बनाने के कई अफसर हैं दोनों देशों के बीच गहरी सांज़तारी का मतलब है कि हम उन सुरक्षा खत्रों से अधिक प्रभावी डंग से निबढ़ सकते हैं जिनका हम दोनों ही सामना कर रहे हैं और व्रिटेन एक्स्रेमिजम के खिलाव समझ और शमताओं को बढ़ाने के लिए मिलकर काम करने को प्रतिवत्द है बाकि इसके अलावा एक अप्लेडिया है कि जी आरेसी द्वारा प्रोजेक्ट 17-1 के तहट बनाए गई तीसरी स्टेल गाइनेट मिसाल फ्रिगेट जिसका नाम है विंद्यगरी तो इसे 17 अगस्ट को इंडियराम फोर्सेस की सुप्रीम कमांडर रास्टरपती, द्रौपती, मुर्मुजी द्वारा लॉंच किया जाएगा और इस सभी ट्राइस को कंप्लीट करने के बाद अगस्ट 2025 तक इसे इंडियनेवी की सर्विस में कमिशन किया जाएगा दप्रिंट की तरब से यारी रिपोर्ट के मुताबिक, भारती रक्षा मंत्राले ने इस सप्ताह से पूर्विल अद्दाक में स्थीद रनक्तिक रूप से बेहरती महत्तपून नियोमा एडवांस लेंडिंग ग्राउंड को एक्स्पैंड करने का कारी शुरू कर दिया है रन्वे का कारी है, यह 20 महीनी से भी कम समय में पूरा हो जाएगा, और इस कारी का निरक्षन करने के लिए भारती रक्षा मंत्री श्री राज्या सिंग अगले महीने इस छेत्र का दौरा भी कर सकते हैं, और रिपोर्ट में ये भी कहा गया, कि नियोमा जो कि दुनिया के उनके इंजिन्स में भी कुछ बदलाव किये जा रहे हैं, और अभी वरतमान समय में इस नियोमा एडवांस लेंडिंग ग्राउंड जहां पर पक्का रन्वे भी मौझूद नहीं है, और फिलाल अभी यहां पे स्पेशलाइज ट्रांस्पोर्ट एरक्राफ या हेलिकॉप् प्रेसिज के दौरान और भी तेजी से कंड़क किये जा सकेंगे। साथ यहां पर तैनात है, इसके अलवा जैसल मेर में भी अपनी आप्रेशन प्रिपेडनेस को इन्हेंस करने के उद्धेश के साथ, इंडिन आवी ने भी ट्रेनिंग एक्ससाइज को कंड़क किया है, इसके अलवा एक अपडेट यह देखने को मिला है, कि सर्विलियंस एक इक्विपेंट के जरीए, अब यॉरॉप में मानवा दिखारों का हननन कर रहा है, और चैनिस कंपनी के कैमरास में जो यह स्किन कलर एनलेटिक्स वाले फीचर की बात की गई है, तो बिसिकली यह एक ऐसा फीचर है कि अगर आब इसे आउन करते हैं, तो फिर जो कैमरा है, उसके सामने से पास होने वाले किसी भी इनसान के त्वचा के रंग की पहचान भी कर सकता है, और चुकि स्किन के रंग से किसी की पहचान करना एक रंग भेद वाना जाता है, जो कई देशों में अपरात की श्टेणी में भी आता है, और चैनिस कंपनी की एक कैमरा के इस फ बागे जो इस चाइनिस कमणी दा हुआ है तो इसके CCTV कैमरास भारत में भी काफ़ जाता इस्तमाल होते हैं और अक्सर आपने शॉप्स वगरा में इनके कैमरास भी देखे होंगे बागे इसके अलावा एक अपडेड ये भी है कि युक्रेन के साथ जारी कॉनफलिक के बीच रशिया ने साध अगस को सफलता पुरुवक अपनी एक मिलिटरी सेटलाइट को लॉंच किया है बागे अब समय है आज की इतिहास का आजे के दिन 2018 में जम्मो कश्मीर में देश के प्रतिय अपना करते वे निभाते हुए लांस नायक प्रदीप सिंग रावत ने अपनी जीवन का सरवोची बलिदान दिया था आज एक दिन 2000 में जम्मो कश्मीर की राज़ोरी में एक आपरेशन के दोरान कैप्टन शेकर घोष वीरगती को प्राप्त हुए थे और इन्हें मरडो प्रांथ शौरी चक्र से सम्मानित किया गया आज एक दिन 2017 में जम्मो कश्मीर में ही देश की प्रतिय अपने करते वे निभाते हुए नायप सुविदा, जगराम सिंग तुमर, सिपाही जी सुमेद वावन और सिपाही इलिया राज़ापी ने अपनी जीवन का सरवोची भलेदान दिया था बाकि आपके लिए आज का प्रशनी ये है कि इंडियन एरफोर्स में चीफ आफ एर स्टाफ बनने वाले सबसे पहले भारतिये कौन थे दम्हें आज के टॉप थरी कमेंट्स का क्यों ये रहे आपके स्क्रीन पर आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही उमीद आपको एपिसोड पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और बाकि आपके हमारे मचनदाइस के नए डिजाइन्स को चैक आउट करना ना भूले जिसके लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और बाकि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें झाल